Hello everyone, welcome to Utkarsh. सभी विद्यार्थियों का एक बार फिर से स्वागत है उत्कर्ष में। मैं पवन कुमार पारिक आपको पढ़ा रहा था वास्तविक संख्याएँ अध्याय वन विद्यार्थियों, और आज के इस वीडियो में जो है हम प्रश्नावली 1.2 यानी प्रश्नावली 1.2 की पूरी व्याख्या देखेंगे। इससे संबंधित जो बेसिक जानकारी है वो मैंने आपको वीडियो में दे दी है, मैंने आपको वो पढ़ा दिया है। अब आज की इस क्लास में प्रश्नावली 1.2 का आगाज करेंगे, शुरुआत करेंगे। बहुत ही इजी प्रश्नमाला है और अच्छे से आपको समझनी है। तो प्रश्नावली 1.2 में हम बढ़ते हैं, पहले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित संख्याओं को निम्नलिखित संख्याओं को अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में व्यक्त कीजिए। ये जो संख्याएँ आपको दे रखी है संख्याएँ, इनको आपको अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में व्यक्त करना है, यानी इनके अभाज्य गुणनखंड कर दो और इनके गुणनफल के रूप में लिख दो। तो पहले बात करते हैं 140 की। 140 के अभाज्य गुणनखंड क्या होंगे? दो सत्तर, दो का भाग वापिस देंगे 35, फिर पांच बार, फिर पांच एकम सात से सात एकम सात। ठीक है, ये दो से मैंने विभाजित किया क्योंकि सम संख्या थी, ये भी दो से किया, सम संख्या थी, यहां इकाई अंक पांच था इसलिए दिया, फिर सात से क्यों दिया क्योंकि सात अभाज्य संख्या है। तो 140 के अभाज्य गुणनखंड क्या आया आप देखिए, 140 के अभाज्य गुणनखंड में क्या आया, दो इंटू दो इंटू पांच इंटू सात आया। या हम इसे ऐसे लिख सकते हैं, दो कितनी बार है, दो बार है, दो की घात एक, एक पांच की घात, तो दो की घात एक और एक जुड़ जाएगी, दो की घात दो इंटू पांच की घात एक इंटू सात की घात एक। ठीक है, ये आपने किसको लिख दिया, 140 जो भाज्य संख्या थी उसको आपने अभाज्य, देखो इसमें दो पांच और सात, दो पांच और सात तीनों ही अभाज्य संख्या हैं और इनके गुणा के रूप में आपने आप आपने किसको लिखा, 140 को लिखा। ठीक है, अगला सवाल है 156, इसके अभाज्य गुणनखंड करते हैं 156 के दो से कैंसिल हुआ, दो सते चौदह, एक इधर गया आठ बार, फिर वापिस दो से दिया, दो तिया छह, एक इधर गया नौ बार, फिर देखिए नौ और तीन बारह होते हैं, इसका मतलब तीन का भाग जाएगा तेरह बार और तेरह अभाज्य संख्या है, तेरह एकम तेरह। क्लियर है, तो यहां भी हमने किसको लिखा, एक सौ छप्पन को लिख दिया है। क्या आया, दो इंटू दो इंटू तीन इंटू तेरह। ठीक है, सबकी गाते एक एक लगा दो। अब देखिए दो यहां भी है यहां भी, दोनों गाते जुड़ जाएगी, तो एक सौ छप्पन को हम क्या लिख सकते हैं, दो की घात दो, एक और एक आधार समान है तो गाते जुड़ जाएगी, दो की घात दो इंटू तीन की घात एक इंटू तेरह की घात एक। आपने एक सौ छप्पन को अभाज्य संख्याओं के गुणा के रूप में लिख दिया है। ओके, आगे बढ़ते हैं।
अगला सवाल है 3825। तीसरा सवाल स्टूडेंट, तीसरा सवाल हमारे लिए क्या है? तीसरा सवाल है 3825। तो इसको हम कैसे करते हैं, ध्यान से सुनना है। 3825। तो सबसे पहले किसका भाग देंगे? पहले देखो दो का तो जाएगा नहीं क्योंकि इकाई अंक क्या है, पांच है। तो तीन का कैसे जाएगा? अंकों का योग करो। अंकों का योग यदि तीन से विभाज्य है यानी तीन की विभाज्यता का नियम लगेगा तो तीन का भाग जाएगा। तो पांच और दो सात और आठ पंद्रह और तीन कितने हो गए, अट्ठारह। तो तीन का भाग जाएगा। तीन एकम तीन, फिर कितनी बार जाएगा, तीन दूनी छह, दो बार जाएगा। तीन दूनी छह हो गए, दो इधर जाएगा, बाईस बनेगा। तीन सत्ते इक्कीस और एक इधर जाएगा पांच बार, तीन पंजे पंद्रह। अब देखिए वापिस पांच और सात बारह, दो चौदह और एक पंद्रह, वापिस तीन का भाग जाएगा। ठीक है, तो तीन चौक बारह हो जाएगा, तीन दूनी छह, सात में तीन का भाग दिया दो बार, एक इधर जाएगा पंद्रह, तीन पंजे पंद्रह। अब देखते हैं वापिस योग करो, चार पांच और दो सात, सात और चार ग्यारह। अब योग ग्यारह हो रहा है यानी तीन का भाग नहीं जाएगा। आपको केवल अभाज्य संख्याओं का देखना है। पहली अभाज्य संख्या दो होती है, दो का नहीं गया, हमने तीन से शुरुआत की। अब यहां देखो 425 में तीन का भी नहीं जा रहा है, तो अगली अभाज्य संख्या कौन सी है, पांच है। पांच का भाग तो जरूर जाएगा क्योंकि इकाई अंक पांच है यानी पांच की विभाज्यता का नियम लगेगा। तो पांच अट्ठे चालीस, दो इधर जाएगा, पांच पंजे पच्चीस, फिर वापिस पांच का जाएगा, पांच एकम पांच, तीन इधर जाएगा पैंतीस, पांचों सत्ते पैंतीस। अब देखो सत्रह प्राप्त हुआ। अब हमें सत्रह प्राप्त हुआ और सत्रह एक अभाज्य संख्या यानी सत्रह में केवल सत्रह का भाग जाता है। तो हमने इस तरह 3825 के अभाज्य गुणनखंड कर दिए। बस अब आप इसको कैसे लिख सकते हैं, 3825 को अभाज्य संख्या, ये सारी तीन पांच और सत्रह अभाज्य संख्याएं हैं, इनके गुणा के रूप में लिखते हैं। तो तीन इनकी इंटू तीन इंटू पांच इंटू पांच इंटू सत्रह में प्राप्त हुआ। सबकी गाते एक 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 बार लगा दो। अब देखो तीन यहां दोनों बार है, आधार समान है दोनों का तीन, गाते तीन की घात दो हो जाएगी। इसी तरह पांच दो बार है, पांच की घात जुड़ जाएगी एक और एक दो, और सत्रह की घात क्या आएगी, एक आएगी। तो आपने 3825 को भी तीन पांच और सत्रह यानी तीन अभाज्य संख्याएं उनकी गुणा के रूप में आपने लिख दिया है। ठीक है, अगला है 5005। ठीक है, अब देखिए ये 5005 है, इसमें किसका भाग जाएगा, तो दो से शुरुआत करते हैं तो इकाई अंक पांच है तो दो का भाग जाएगा नहीं। अगली अभाज्य संख्या तीन है तो पांच और पांच दस होते हैं, दस में भी तीन का भाग नहीं जाता। तो अगली अभाज्य संख्या कौन सी है, पांच। पांच में देखते हैं भाग, पांच एकम पांच, फिर जीरो जीरो पांच एकम पांच, यानी पांच का भाग गया। अब देखो दो का जाएगा नहीं, तीन का जाएगा नहीं, पांच का भी नहीं जाएगा क्योंकि इकाई अंक एक है। यदि इकाई अंक जीरो हो या पांच हो तब पांच का भाग जा सकता है। अब इकाई अंक एक है तो किसका भाग देंगे। अब अगली अभाज्य संख्या सात, सात का देखकर देखते हैं, एक हजार एक में सात का भाग जाता है नहीं जाता, ठीक है। सात एकम सात, तीन इधर जाएगा तीस बनेगा, सात चौक अट्ठाईस, दो इधर जाएगा इक्कीस, यानी सात तिया इक्कीस, यानी सात का भाग आराम से चला गया। अब सात का भाग जाएगा क्या, सात दूनी चौदह, लेकिन पीछे तीन बचेगा, भाग नहीं जाएगा। तो दो तीन पांच और सात, ये चारों अभाज्य संख्याओं का अब भाग नहीं जा रहा। अब अगली कौन सी है जी, ग्यारह। ग्यारह का भाग देकर देखते हैं, ग्यारह का भाग ग्यारह एकम ग्यारह, तीन इधर जाएगा तैतीस बनेगा, ग्यारह तिया तैतीस हो गया। अब देखो पीछे तेरह बचा और तेरह में केवल तेरह का भाग जाता है क्योंकि तेरह अभाज्य संख्या है। तो पांच हजार पांच को आप क्या लिख सकते हो, पांच इंटू सात इंटू ग्यारह इंटू तेरह, और सभी की घातें इसमें तो कितनी कितनी रहेगी, एक एक ही रहेगी। क्यों? क्योंकि विद्यार्थियों यहां कोई दो बार नहीं है तो कोई आधार में समान यानी घातें कहीं नहीं जुड़ेगी। पांच हजार पांच के अभाज्य गुणनखंड इस तरह से आपको करने हैं। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते, अगला है सात हजार चार सौ उनतीस। सात हजार चार सौ उनतीस को देखते हैं, अभाज्य गुणनखंड शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले देखो इकाई अंक नौ है तो दो का भाग तो जाएगा नहीं, तीन का देखते हैं नौ और दो ग्यारह, ग्यारह और चार पंद्रह, पंद्रह और सात बाईस, यानी तीन का भी भाग नहीं जा रहा है, पांच का भी नहीं जाएगा। अब किसका भाग देखेंगे, सात का देखकर देखते हैं सात का भाग जाता है या नहीं जाता है। तो देखिए सात का भाग भी देखते हैं, सात का भाग मैं यहां अलग से देख लेता हूं, सात चार दो नौ, सात एकम सात जाएगा, शेष पल आएगा चार। अब सात का भाग चार में जाएगा नहीं, जीरो आएगा, फिर उतरेगा दो, सात छंग हो जाएगा कितना, यानी शेष पल जीरो, नौ आएगा, सात एकम, सात का भाग भी पूरा नहीं जा रहा है। अगला कौन सी संख्या हो जाएगी, सात के बाद अगली अभाज्य होती ग्यारह, ग्यारह का भाग देखकर देखते हैं, ग्यारह का तो नियम लगा दो, विभाजिता वाला नियम क्या है ग्यारह का, अंकों का योग करो, सब इनका और इसका अंक योग कितना हो रहा है, नौ और चार तेरह, और इस दोनों का क्या हो रहा है, नौ हो रहा है, ठीक है। योग समान नहीं है, विभाजिता का नियम क्या होता है ग्यारह का, कि सम अंक को सम स्थान पर जो अंक है या विषम स्थान पर जो अंक है उन दोनों का योग जो है समान होना चाहिए। तो देखो यहां से नंबरिंग करो, वन टू थ्री फोर, विषम पर कौन है, नौ है और चार है, नौ और चार का योग तेरह, और सम स्थान दो नंबर और चार नंबर पे जो अंक है सात और दो, इनका नौ योग है, तो ग्यारह का विभाजिता का नियम भी नहीं लगेगा। तेरह का लगा के देखते हैं, तेरह का भाग जाता है नहीं जाता है, सात चार दो नौ, तो तेरह का भाग देंगे, तेरह पंजे पैंसठ हो जाएगा, शेष कितना बचेगा, चौदह में से पांच गए नौ, यहाँ छह में से छह गए जीरो। अब यहां पर देखते हैं दो आया, तेरह का भाग दीजिए, तेरह छब्बीस उनचालीस बावन पैंसठ अठहत्तर इक्यानवे, सात बार जाएगा, तेरह सत्ते इक्यानवे, शेष एक बचा उन्नीस आया। अब तेरह का भाग तो नहीं जा रहा है, तेरह एकम एक बार ही जाएगा, तो यहां पर तेरह का भाग भी पूरा पूरा नहीं जा रहा है। अब अगली अभाज्य संख्या कौन सी है, सत्रह। सत्रह से चेक करते हैं क्या सत्रह का भाग जाता है या नहीं जाता है।
ठीक है, तो सत्रह एकम, देखो आपको हिम्मत नहीं आनी, दो तीन पांच सात ग्यारह तेरह भी फेल हो गया। अब सत्रह चेक करिए, उसके बाद उन्नीस, कहीं ना कहीं से स्टार्टिंग जरूर होगी। तो सत्रह का भाग देते हैं, सत्रह चौंतीस इक्यावन अड़सठ, ठीक है, चार बार जाएगा, पांच बार ज्यादा हो जाएगा। चौदह में से आठ गए तो कितना बचेगा, चौदह में से आठ गए तो छह बचेगा, यहां बचेगा जीरो बासठ। अब सत्रह चौंतीस इक्यावन अड़सठ, तीन बार जाएगा, इक्यावन बार, शेष कितना बचेगा, एक एक। अब देखो सत्रह का भाग एक सौ उन्नीस में कितनी बार जाएगा, सात बार। सत्रह सत्ते आप करके देखते हैं उनचास, सातों सत्ते उनचास, चार सात एकम सात और चार ग्यारह, तो सात बार पूरा पूरा जा रहा। देखो यहां हमें सफलता मिली, ठीक है, पूरा पूरा भाग गया है। वापिस आपको बता देता हूं, सत्रह का भाग दिया हमने, सत्रह चौंतीस इक्यावन अड़सठ, चार बार गया, ठीक है, यहां पर मैंने अभी वापिस दे देता हूं सात चार दो नौ, ठीक है। सत्रह का भाग दिया, सत्रह चौक अड़सठ हो गए, चौदह चौदह में से आठ गए छह, या जीरो दो बना था, सत्रह चौंतीस इक्यावन, ठीक है, इक्यावन बना था, तो यहाँ तीन बार भाग गया था, फिर यहाँ घटाए तो ग्यारह बचा, वहां से नौ आया, हमने भाग कितनी बार दिया, नौ बार। अब देखिए, अब देखो, अब आपको सत्रह तक की अभाज्य संख्याएं नहीं देखनी है, ठीक है, एक बार सत्रह चेक कर लेते हैं। अगली संख्या चार सौ उनचालीस आई। अब देखो चार सौ उनचालीस में सत्रह तक के अंदर वाली नहीं देखनी, सत्रह से ही स्टार्टिंग करनी है। तो चार सौ उनचालीस में सत्रह का भाग दीजिए, सत्रह दूनी चौंतीस, शेष कितना बचेगा, तेरह में से चार गए नौ, तीन में से तीन गए जीरो, निन्यानवे। अब सत्रह का भाग निन्यानवे में पूरा पूरा नहीं जाएगा, यानी इस बार तो सत्रह का भी भाग नहीं जाएगा। सत्रह के अगली अभाज्य संख्या कौन सी है, उन्नीस। उन्नीस चेक करिए, उन्नीस दूनी अड़तीस होगा, शेष कितना आ जाएगा, पांच आ जाएगा। देखिए तेरह में से आठ गए पांच, यहां गए तीन में से तीन गए जीरो नौ। अब देखिए क्या उन्नीस के पहाड़े में, सॉरी यहां पर सात लिखना था, बिल्कुल यहां पर हमें सात लिखना है, चार सौ सैंतीस, ठीक है। अब यहां पर सात आएगा। अब देखिए उन्नीस के पहाड़े में हम देख रहे थे उन्नीस दूनी अड़तीस हो गया, शेष पांच बचा सात उतरा। अब उन्नीस तिया सत्तावन पूरा पूरा जा रहा है, क्लियर है। यहां पर सत्रह का जब भाग दिया एक सौ उन्नीस में सात बार जाता है, नौ बार नहीं। अब यहां पर हम देख रहे हैं कि इस चार सौ सैंतीस में उन्नीस का भाग पूरा पूरा जा रहा है, कितनी बार, तेईस बार जा रहा है। अब क्या करेंगे, अब बची है तेईस, तेईस तो एक अभाज्य संख्या यानी तेईस में केवल तेईस का ही भाग जाएगा, क्लियर है। तो हमारे पास जो संख्या थी सात हजार चार सौ उनतीस, सात हजार चार सौ उनतीस जो संख्या थी उसके अभाज्य संख्याएं कौन कौन सी आई, सत्रह, उन्नीस और तेईस आई, और तीनों ही कितनी बार है, एक एक बार है, तो तीनों की घात मैंने एक लगा दी है, क्लियर है। तो हमने सात हजार चार सौ उनतीस को भी अभाज्य संख्याओं के गुणनफल के रूप में लिख दिया है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है पूर्णांकों के निम्नलिखित युग्मों के एचसीएफ यानी मसप और एलसीएम यानी लघुत्तम समापवर्त्य ज्ञात कीजिए तथा इसकी जांच कीजिए कि दो संख्याओं का गुणनफल बराबर मसप इंटू लसप है या नहीं है। हमें यह पूछा गया है कि आपको जो ये संख्याएं दी है, दो पूर्णांकों का युग्म दिया, युग्म यानी जोड़ा, तो आपको पहली जोड़ा दिया है 26 और इक्यानवे, दो संख्याएं हैं 26 और इक्यानवे, इनके आपको मसप और लसप ज्ञात करने हैं और आपको जांच करनी है कि इन दोनों संख्याओं का जो गुणा है 26 गुणा इक्यानवे करते हैं तो वो मसप इंटू लसप के बराबर आता है या नहीं आता है। कैसे चेक करेंगे? सबसे पहले इनके अभाज्य गुणनखंड करेंगे, क्योंकि मसप और लसप चाहिए तो अभाज्य गुणनखंड। तो 26 और इक्यानवे के अभाज्य गुणनखंड करने पर, अभाज्य गुणनखंड करने पर गुणनखंड करके देखते हैं क्या आता है। तो 26 के अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो 2 का भाग देंगे 13, 13 एक बार, ठीक है। इक्यानवे के करते हैं कितनी बार जाएगा, अब इक्यानवे में 7 का भाग जाता है, ठीक है, या 13 का भाग दे दो सीधा, 13 सत्ते इक्यानवे, सात एकम सात, क्लियर है। तेरह सत्ते इक्यानवे और किसी भी संख्या से भाज्य है नहीं, तेरह का भाग दिया सात बार फिर सात का, ठीक है। तो दोनों के अभाज्य गुणन करना आ गए, छब्बीस के क्या है दो इंटू तेरह आए और इक्यानवे के क्या है सात इंटू तेरह, यानी तेरह इंटू सात लिखो या सात इंटू तेरह, कोई फर्क नहीं है, क्रम आप आगे पीछे कर सकते हो। अब ये आ गए, अब इनके दोनों के मसप निकालते हैं और लसप निकालते हैं। तो पहले मैं इनका दोनों का एचसीएफ निकालता हूं, छब्बीस कॉमा इक्यानवे का मसप। मसप क्या होता है विद्यार्थियों, जो उभयनिष्ठ अभाज्य गुणनखंड है, जो दोनों संख्याएं हैं 26 और इक्यानवे, इनमें इनके अभाज्य गुणनखंडों में जो उभयनिष्ठ है उनकी न्यूनतम घातों का गुणन। अब, अब मसप क्या होता है, उभयनिष्ठ, मैं आपके लिए लिख देता हूं उभयनिष्ठ, आपको एक सवाल में लिख देता हूं, आगे से मैं बोलूंगा तो आपको लिखना जरूर है हर सवाल में। जो दोनों में उभयनिष्ठ होता है, उभयनिष्ठ अभाज्य गुणनखंड, उभयनिष्ठ अभाज्य गुणनखंडों की न्यूनतम घात का या छोटी घातों का गुणा, उभयनिष्ठ अभाज्य गुणनखंड की गुणनखंडों की छोटी घातों का गुणा, की छोटी घातों का गुणा, की छोटी घातों का गुणा, वो होता है क्या, मसप होता है। यानी मसप क्या होगा है, उभयनिष्ठ अभाज्य गुणनखंडों की छोटी घातों का गुणा।
अब देखते हैं दोनों में जो कॉमन आ रहा है वो कौन है। कॉमन यानी देखो दो यहां भी मौजूद है पर यहां मौजूद नहीं है, सात इक्यानवे के अभाज्य गुणनखंड में, छब्बीस में नहीं है। लेकिन तेरह देखो, तेरह जो है छब्बीस और इक्यानवे दोनों में ही काम आ रहा है, दोनों में ही मौजूद है, यानी उभयनिष्ठ ये हो गया और उसकी न्यूनतम घात यानी दोनों में एक एक घात है, तो मसब कितना हो जाएगा, मसब तेरह होगा, क्योंकि दो दोनों में नहीं था, सात दोनों में नहीं था। जो दोनों में होता है उसे कहते हैं उभयनिष्ठ, और उसकी छोटी घातों का गुणा ले लो जी, वो हो जाएगा अभाज्य गुणा, मसब हो जाएगा। अब बात करते हैं लसब की, ठीक है। लसब क्या होगा दोनों का एलसीएम, किनका, छब्बीस और इक्यानवे का लसब। तो लसब निकालने के लिए मैंने आपको बताया है जो अभाज्य गुणनखंड, अब जरूरी नहीं है कि दोनों में हो या नहीं हो, ठीक है। यहां तो उभयनिष्ठ वर्ड यूज किया, लसब में कोई उभयनिष्ठ नहीं है, कोई भी संख्या जो दोनों में कहीं पर भी आ रही है या दोनों में से किसी एक संख्या के अभाज्य गुणनखंड में है, सभी को ले लो और उनकी उच्चतम घातें यानी ज्यादातर अधिकतम घातों का गुणा। तो हम क्या लिखेंगे, लसब क्या होता है, अब अभाज्य गुणनखंड की अधिकतम घातों का गुणा, अभाज्य गुणनखंडों की बड़ी घातों का गुणा, अभाज्य गुणनखंड की बड़ी घातें या अधिकतम घातों का गुणा, अधिकतम घातों का गुणा, ठीक है। कैसे देखना, अब एलसीएम निकालता हूं मैं, दोनों का एलसीएम कितना आएगा देखते हैं स्टूडेंट। एलसीएम क्या आएगा देखो, दो छब्बीस में है लेकिन इक्यानवे नहीं है तो भी लेना है, सात देखो छब्बीस में नहीं है तो भी लेना है, और तेरह दोनों में है तो लेना है। अब देखो दोनों में जो है तेरह, उसकी बड़ी से घात कितनी है, एक ही है, तो तेरह की घात भी एक लेनी है, सात की घात भी कितनी है, एक है तो एक ही लेनी है, दो की घात कितनी है, एक है तो एक ही लेनी है, यानी बड़ी घात, और सबकी बड़ी बड़ी घात एक एक ही है। अब मतलब इन सब का गुणा करना है तो तेरह सत्ते इक्यानवे, इक्यानवे को दो से गुणा करेंगे तो आएगा एक सौ इक्यानवे, इक्यानवे को आप दो से गुणा कर दोगे तो आपके आ जाएगा जी दो एकम इक्यानवे गुणा दो, दो एकम दो, नौ दूनी अठारह, तो एक सौ बयासी आपको प्राप्त होगा। कितना प्राप्त होगा, एक सौ बयासी जो है आपको प्राप्त होगा। अब क्या करना है, आपको जांच करनी है स्टूडेंट। आपको क्या बोला है कि आपको जांच करनी है कि दोनों संख्याओं का जो गुणा है वो मसब और लसब के गुणा के बराबर है, ठीक है। यहां पर मैं क्या कर देता हूं, जांच कर देता हूं। तो पहले दोनों संख्याओं का गुणा देखता हूं, दोनों, दोनों संख्याओं का गुणा या दोनों पूर्णांकों का गुणा, दोनों संख्याओं का गुणा कितना होता है चेक करते हैं। दोनों संख्याओं का गुणा करके देख लेते हैं कितना आता है। छब्बीस गुणा इक्यानवे हमें करना है, ठीक है। तो यहां मैं कर देता हूं रफ में इक्यानवे गुणा छब्बीस, छह एकम छह, नौ चंग चौपन, फिर दो एकम दो, नौ दूनी अठारह, छह चार और दो छह, अठारह और पांच कितने होंगे? तेईस, दो हजार तीन सौ छियासठ, ठीक है, ये इनका गुणा हो गया। ओके, अब चेक करते हैं किनका गुणा। अब हमें देखो यहां ये बायां भाग तो हमने चेक कर लिया, दो संख्याओं का गुणा हमने दोनों संख्याओं का गुणा करके चेक कर लिया दो हजार तीन सौ छियासठ। अब मसब इंटू लसब यानी दायां भाग चेक करते हैं, ये बायां भाग तो चेक कर लिया, अब दायां भाग ये तो मैंने क्या चेक किया, एल एच एस चेक कर लिया है, ठीक है, बायां भाग। अब आर एच एस चेक करता हूं, आर एच एस में क्या आता है, आर एच एस में है मसब इंटू लसब, ठीक है, एच सी एफ इंटू एलसीएम। इन्हीं संख्याओं का मसब कितना आया था, मसब आया था तेरह, लसब कितना आया था एक सौ बयासी, तो तेरह इंटू एक सौ बयासी करते हैं यहां अलग से, एक आठ दो इंटू तेरह, ठीक है, तो तीन दूनी छह, अठारह छत्तीस चौपन, तीन बार, और ये होगा दो आठ एक, तो छह छह अठारह और पांच तेईस। तो ये भी देखो दोनों संख्याओं का गुणा कितना आया, दो हजार तीन सौ छियासठ आया, ये भी क्या आया दो हजार तीन सौ छियासठ। इसका मतलब अतः हम क्या कह सकते हैं, अतः अतः ये सत्य है, अतः दो संख्याओं का गुणा, अतः दो संख्याओं का गुणा बराबर मसब इंटू लसब, दो संख्याओं का गुणा बराबर एचसीएफ इंटू एलसीएम सत्य है, ठीक है। दो संख्याओं का गुणा जो है मसब इंटू लसब के बराबर, ये पूरा आपको करना है, ठीक है। आपको क्या करना है, पहले अभाज्य गुणनखंड करने हैं, उसके बाद मसब और लसब निकालना। मसब क्या होता है, जो दोनों में कॉमन आए उभयनिष्ठ अभाज्य गुणनखंड की छोटी न्यूनतम घातों का गुणा, और वो होता है उभयनिष्ठ नहीं, कहीं पर भी कोई संख्या मौजूद हो दोनों में से किसी के भी अभाज्य गुणनखंड में या चाहे दोनों में हो, उसकी उच्चतम यानी अधिकतम बड़ी घातों का गुणा। फिर आप क्या करना है, जांच करनी, जो सवाल में दोनों संख्याएं दे रखी है उनका अलग से गुणा कर दो, और जो मसब आया और जो लसब आया उनका गुणा करोगे। आप हमेशा पाओगे कि दो संख्याओं का गुणा जो है मसब इंटू लसब के बराबर होता है। क्लियर है? अब मैं पूरा डिटेल में नहीं बताऊंगा, ये जो चीजें आपको लिखनी है मैं मेन मेन चीज है वही बताऊंगा अगले सवाल से, ठीक है। अगला सवाल है पांच सौ दस और बानवे। तो सबसे पहले इनके अभाज्य गुणनखंड करते हैं। पांच सौ दस और बानवे जो है उनके अभाज्य गुणनखंड करने पर, बानवे के अभाज्य गुणनखंड करने पर, ठीक है, इनके अभाज्य गुणनखंड हम करते हैं, क्या आता है देखते हैं गुणनखंड करने पर। तो फटाफट करते हैं। पांच सौ दस के अभाज्य गुणनखंड क्या होंगे, देखो पहले दो का भाग जाएगा दो बार, एक इधर जाएगा ग्यारह बनेगा, दो पंजे दस, एक इधर जाएगा दो सौ पचपन। फिर अब देखो दो और पांच सात और पांच बारह हो रहा, तीन का भाग जाएगा, तीन अट्टे चौबीस, एक बार तीन पंजे पंद्रह। अब पांच का भाग जाएगा सत्रह बार, सत्रह एकम सत्रह। ये आ गए पांच सौ दस के अभाज्य गुणनखंड। अब बात करते हैं बानवे के अभाज्य गुणनखंड करते हैं, कितना आएगा, दो का भाग देते हैं तो ये जाएगा दो चौक आठ, दो छंग बारह, फिर वापिस दो का जाएगा तेईस बार, अब तेईस अभाज्य संख्या तेईस का तेईस में एक बार, तो 510 के अभाज्य गुणनखंड क्या है विद्यार्थियों, दो की घात एक, तीन की घात एक, पांच की घात एक, सत्रह की घात एक। और बानवे, बानवे के अभाज्य गुणनखंड क्या है, दो कितनी बार है, दो बार, तो दो की घात दो इंटू तेईस की घात एक, ठीक है। अब पहले मसब की बात करते हैं, दोनों संख्याओं का मसब क्या आएगा, एचसीएफ की बात करते हैं, दोनों का मसब। तो अभी मैंने मसब बताया था विद्यार्थियों, जो उभयनिष्ठ अभाज्य गुणनखंड है, जो दोनों के अभाज्य गुणनखंड में आ रहे हैं उनकी छोटी घातों का गुणा। तो देखो दो दोनों में आ रहा है, यहां भी है यहां भी है, और देखो तेईस इधर है लेकिन उधर नहीं है, पांच इसके अभाज्य गुणनखंड में बानवे में नहीं है, सत्रह जो है इसके अभाज्य गुणनखंड में यहां नहीं है, दो दोनों में आ रहा है, ठीक है। और दोनों में भी छोटी घात लेनी है, यहां दो एक बार आ रहा है, यहां दो दो बार आ रहा है, तो हमें कम वाला लेना, हमें कितना एक ही लेना है, छोटा घात वाला लेना है। या आप ऐसे भी समझ सकते हो, दो देखो यहां भी है, इसके अभाज्य गुणनखंड में भी है। अब ठीक है, यहां दो की घात एक है और यहां दो है, हमें छोटी घात लेनी है, यानी दो की घात एक लेनी है। अस्सी दो की घात एक होगा, यानी एचसीएफ हमारा क्या होगा, दो की घात एक मतलब क्या होता है स्टूडेंट, दो होता है। क्लियर है, मसब हमारा दो होगा। आपको पूरा लिखना है, क्या लिखना है, उभयनिष्ठ अभाज्य गुणनखंड की न्यूनतम घातों का गुणा, फिर ये लिखना है एचसीएफ बराबर दो की घात एक, मसब दो हो गया। अब लसब क्या होगा, लसब निकालते हैं। लसब क्या होता है, अभाज्य गुणनखंड कहीं पर भी आए तो सारी संख्याओं को ले लो, एक तो दो आ रहा है, देखो दो आ रहा है, तीन पांच सत्रह तेईस सबको ले लो, दो इंटू तीन इंटू पांच इंटू सत्रह इंटू तेईस सभी को आप ले लीजिए। अब इनकी बड़ी घातें लीजिए, ठीक है, तो दो की घात यहां एक है, यहां दो है, ठीक है ना, यहां दो बार आ रहा, वहां एक बार, तो ज्यादा घात लेनी है, दो की घात दो। तीन देखो एक बार ही है, कहीं पर भी देख लो, पांच भी एक बार ही, सत्रह भी एक बार, तेईस भी एक बार, ये सब एक एक बार है। दो ज्यादा था, दो यहां पे दो बार था, हमने दो बार लिया। अब इन सब का आप क्या कर दो, गुणा कर दो, तो क्या आता है, गुणा करके देखते हैं। तो यहां पर मैं थोड़ा लिख देता हूं, इसका गुणा क्या आएगा, दो की घात दो होगा चार, चार तिया बारह, बारह पंजे साठ हो जाएंगे, ठीक है। और इनका गुणा करते हैं, सत्रह चौंतीस इक्यावन हो जाएगा, हासिल लगेगी पांच, सत्रह दूनी सत्रह तिया इक्यावन, एक हासिल पांच, सत्रह दूनी चौंतीस और पांच हो जाएंगे उनचालीस। तो तीन सौ इक्यानवे को हम गुणा कर देते हैं, साठ से करना है, छह से कर देता हूं, पीछे जीरो लगा दूंगा एक, ठीक है। तो छह एकम छह हो जाएगा, नौ छंग चौपन, हासिल लगी पांच, छह तिया अठारह और पांच कितने हो जाएंगे तेईस, तो ये बनेगा आपके तेईस हजार चार सौ साठ। क्लियर है, ये बना आपके तेईस हजार चार सौ साठ बन चुका है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, आपको जांच करनी है, ठीक है। जांच क्या करनी है, ये दो संख्याओं का गुणा बराबर होता है मसब इंटू लसब, तो इसका ये बायां भाग है और ये दायां भाग है। अब क्या करनी है, आपको जांच करनी है।
ठीक है, तो सबसे पहले जांच में मैं एलएचएस लेता हूं। एलएचएस क्या है हमारा? बायां भाग है दो संख्याओं का गुणा। देखता हूं दो संख्याओं का गुणा क्या आता है, दो संख्याओं का गुणा, ठीक है, क्या आता है? दो संख्याओं का, संख्याओं का गुणा करो, 510 को जो है बानवे से गुणा करो, ठीक है, तो जीरो तो वापिस आ जाएगा, इक्यावन को बानवे से गुणा कर दो आप तो सिंपल, ठीक है, दो एकम दो, पांच दूनी दस, नौ एकम नौ, नौ पंजे पैंतालीस, तो बनेगा दो नौ छियालीस, ठीक है, तो ये बनेगा चार छह नौ दो, छियालीस हजार नौ सौ बीस बन गया। अब आपको आरएचएस लेना है, तो मैंने एलएचएस लिया, अब आपको आरएचएस भी लेना है। आरएचएस क्या लेंगे स्टूडेंट? मसप इंटू लसप। आरएचएस में यानी ये तो है बायां भाग और ये है दायां भाग। अब दायां भाग लेते हैं एचसीएफ इंटू एलसीएम, क्या आएगा देखते हैं। मसब कितना आया संख्याओं का? दो आया। लसब कितना आया? तेईस हजार चार सौ साठ। इनका गुणा करते हैं, देखो साठ को दो से करेंगे एक सौ बीस आएगा, एक हासिल लगेगी, चार दूनी आठ और एक नौ, और तेईस दूनी कितना होगा छियालीस। तो आप क्या देख रहे हैं, दो संख्याओं का गुणा और मसब इंटू लसब का गुणा दोनों क्या आ रहे हैं, समान आ रहे हैं। क्लियर है? अतः हम क्या देखेंगे, अतः हम कह सकते हैं एलएचएस बराबर आरएचएस, या आप लिख सकते हो दो संख्याओं का गुणा बराबर मसब इंटू लसब सत्य है। ठीक है, मैं सीधा लिख रहा हूं, अतः एलएचएस बराबर क्या है जी, आरएचएस है। आपको क्या लिखना है, चाहो तो ये भी लिख दो सत्य, एलएचएस बराबर आरएचएस सत्य है, या आप ये भी लिख सकते हो कि दो संख्याओं का गुणा बराबर क्या है, मसब इंटू लसब सत्य, जो मैंने पिछले सवाल में लिखवाया। वैसे अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। अगला सवाल है 336 और चौवन, ठीक है, इनकी बात करते हैं। तो 336 और चौवन के सबसे पहले क्या करेंगे, अभाज्य गुणनखंड। 336 और चौवन के अभाज्य गुणनखंड करने पर, चौवन के अभाज्य गुणनखंड करने पर, अभाज्य गुणनखंड करने पर कितना आता है देखते हैं। अभाज्य गुणनखंड करने पर तो 336 के अभाज्य गुणनखंड करते हैं, दो का भाग जाएगा 16 दूनी बत्तीस तैतीस में, फिर एक इधर जाएगा 16 बनेगा दो अट्टे सोलह, दो का भाग दो, दो अट्टे सोलह, दो चौके आठ होगा, फिर दो का भाग देंगे बयालीस बार, फिर दो का भाग देंगे इक्कीस बार, फिर तीन का देंगे सात, तीन का भाग देंगे सात एकम सात, ये हो जाएगा। ठीक है, अब चौवन का करके देखते हैं, चौवन का आएगा दो, फिर सत्ताईस, फिर तीन, फिर नौ, फिर तीन, फिर तीन, फिर एक, ये आ गए 336 और चौवन के अभाज्य गुणनखंड कर लिए हैं। अब इनको हमें मसब और लसब के रूप में लिखना है, तो पहले मैं इनके अभाज्य गुणनखंड में क्या क्या आया वो लिख देता हूं। 336 के अभाज्य गुणनखंड में दो कितनी बार है, एक, दो, तीन, चार बार, तो दो की घात चार इंटू तीन की घात एक इंटू सात की घात एक। और चौवन के अभाज्य गुणनखंड में क्या आया है? दो इंटू दो की, दो तो एक बार है, तीन तीन बार है, तो तीन की घात क्या होगा? तीन। ठीक है, अब निकालता हूं मसब और लसब। तो पहले मैं एचसीएफ निकालता हूं। एचसीएफ क्या आएगा, किन संख्याओं का आप ऐसे भी लिख सकते हो बोर्ड में, एचसीएफ किनका निकाल रहे हो, इन्हीं संख्याओं का, तो आप कोष्टक में भी लिख सकते हो एचसीएफ 336 कॉमा करके चौवन, यानी आप इन दोनों संख्याओं का मसब निकालो। अब मसब कैसे, इनके जो अभाज्य गुणनखंड आए हैं दोनों में मौजूद, दोनों के ही अभाज्य गुणनखंड में आए वही संख्याएं शामिल होगी और उनकी भी छोटी घाती लेनी है। तो देखो दो दोनों के अभाज्य गुणनखंड में आ रहा, दिख रहा है ना आपको, यहां चार बार आ रहा, यहां एक बार, तो आपको क्या करना है, एक घात लेनी है, कम घात। तीन भी यहां भी है वहां भी है, यहां तीन तीन बार आया है, यहां एक बार है, तो आपको एक वाली घात लेनी है। तो दो की घात एक, तीन की घात एक, तो यानी दो इंटू तीन बनेगा जो कि होता है छह। अब बात करते हैं लसब की। लसब क्या आएगा, 336 और चौवन का लसब। ठीक है, तो इसमें हमें हर संख्या लेनी है, हर कोई संख्या चाहे इसके अभाज्य गुणनखंड में हो या इसके, हर संख्या शामिल होनी चाहिए और उसकी भी बड़ी घात। तो देखो एक तो दो आ रहा, एक तो तीन आ रहा, वो तो है ही है, दो और तीन तो लेने ही है। उसके अलावा सात नजर, नई संख्या सात नजर आ रही है। अब देखो दो यहां चार बार है जबकि यहां एक बार, हमें बड़ी घात लेनी, तो दो की घात चार हम लेंगे इंटू तीन कितनी बार, यहां एक बार लेकिन वहां तीन बार है ना, इसके अभाज्य गुणनखंड में तीन बार है और सात तो एक बार है, तो इनका गुणा करते हैं, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह, सोलह इंटू ये कितना बनेगा, तीन तिया नौ, नौ तिया बनेगा ये सत्ताईस, तीन का क्यूब क्या होता है सत्ताईस, तो सोलह को सत्ताईस से गुणा करना है, फिर सात से और गुणा करेंगे। ठीक है, तो पहले सोलह इंटू सत्ताईस करके देखते हैं कितना आता है। सात छंग बयालीस हासिल चार, सात एकम सात और चार ग्यारह, सोलह दूनी बत्तीस बनेगा, तो ये बन गया बत्तीस, दो तीन और चार, चार सौ बत्तीस को सात से और गुणा करना है, सात दूनी चौदह, सात या इक्कीस और एक बाईस, सात चौक अट्ठाईस और दो तीस हो जाएंगे, तो ये बनेगा तीन हजार चौबीस। क्या बनेगा, तीन हजार चौबीस आपके लसब प्राप्त हो गया। मसब और लसब आ गए। अब आपको क्या करनी है, जांच करनी है, बायां भाग यानी दायां भाग बराबर है या नहीं है। ठीक है, तो दो संख्याओं का गुणा पहले कर देते हैं, क्या आता है, दो संख्याओं का, पहले मैं एलएचएस को कर लेता हूं, दो संख्याओं का गुणा कितना आता है। ठीक है, पहले आप जो सवाल में संख्याएं दे रखी है, यहां पर कभी कभार पूर्णांक लिखा आता है, दो पूर्णांकों का गुणा, यानी पूर्णांक भी इन्हीं को लेना है, पूर्णांक कहो या संख्या कहो, दो संख्याओं का गुणा क्या आ जाएगा स्टूडेंट, ये आपके आ जाएगा 336 गुणा करेंगे चौवन, इनका गुणा करते हैं संख्याओं का, तो यहां मैं अलग से रफ में कर देता हूं।
ठीक है, तो ये बनेगा चार इंटू छह, चार चंग चौबीस, हासिल लगेगी दो, चार तिया बारह और दो चौदह, हासिल की एक, चार तिया बारह और एक तेरह बनेगा। यहाँ पांच से गुणा करते हैं, पांच छंग तीस, हासिल लगेगी तीन, पांच तिया पंद्रह और तीन अट्ठारह, हासिल लगेगी एक, पांच तिया पंद्रह और एक क्या बनेगा, पांच तिया पंद्रह तीन अठारह, हासिल एक, पांच तिया पंद्रह और एक सोलह बनेगा। अब इनको सॉल्व करते हैं, चार चार आठ और तीन ग्यारह, हासिल एक सत्रह और एक अठारह, तो ये बनेगा आपके अट्ठारह हजार एक सौ चौवालीस। कितना बनेगा, अट्ठारह हजार एक सौ चौवालीस। ठीक है, ये तो मैंने संख्याओं का गुणा किया। अब मैं क्या करूंगा, आरएचएस चेक करूंगा। ठीक है, आरएचएस में क्या है, मसप और लसप का गुणा करना है, मसप इंटू लसप का गुणा। तो मसप तो है छह और लसप है तीन हजार चौबीस, तो गुणा करेंगे कितना आएगा, छह चौक चौबीस होंगे, हासिल लगेगी दो, छह दूनी बारह और दो चौदह, हासिल लगेगी एक, छह को जीरो से करेंगे जीरो, छह कम छह और छह तिया अठारह, तो ये भी कितना आया, अठारह हजार एक सौ चौवालीस आया। यानी यहां भी हम चेक पा रहे हैं एल एच एस बराबर क्या दे रखा है, आर एच एस सत्य है। क्लियर है, यानी दो संख्याओं का गुणा बराबर मसप इंटू लसप क्या दे रखा है, सत्य है। ओके, ये भी हमारे यहां तीसरे सवाल में बैठ रहा है। अगले प्रश्न में बात करते हैं, तीसरे प्रश्न में आ जाइए स्टूडेंट्स। तीसरा प्रश्न क्या है, अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा निम्नलिखित पूर्णांकों के मसप और लसप। अब केवल आपको मसप और लसप निकालने जांच नहीं करनी, अभी जो हमने दूसरा प्रश्न किया उसी पर आधारित अब केवल मसप और लसप ज्ञात करने। तो पहला सवाल है बारह, पंद्रह और इक्कीस। तो सबसे पहले हमारे विद्यार्थी जानते हैं कि इनके अभाज्य गुणनखंड करते हैं। हम सबसे पहले क्या लिखेंगे, बारह कॉमा पंद्रह और इक्कीस के अभाज्य गुणनखंड करने पर, इक्कीस के अभाज्य गुणनखंड करने पर, बारह, पंद्रह और इक्कीस के अभाज्य गुणनखंड, तीन संख्याएं, घबराना नहीं है स्टूडेंट, करने पर, करने पर तीनों के अभाज्य गुणनखंड करिए। बारह के कितने आएंगे विद्यार्थियों, दो छह दो तीन तीन एक। पंद्रह की बात करते हैं, तीन का भाग जाएगा पांच पांच एक, और इक्कीस की बात करते हैं तीन सात सात एक। तीनों संख्याओं के अभाज्य गुणनखंड आ गए। बारह के कितने आए विद्यार्थियों, बारह के अभाज्य गुणनखंड आए दो की घात दो, तीन की घात एक। ठीक है, पंद्रह के क्या आए, तीन की घात एक इंटू पांच की घात एक, और इक्कीस के कितना आए, तीन की घात एक इंटू सात की घात एक। ठीक है, अब हमें सबसे पहले क्या निकालना, मसप निकालना, एचसीएफ बारह कॉमा पंद्रह और इक्कीस का मसप निकालना है। मसप क्या होता है, तीनों ही संख्याओं के अभाज्य गुणनखंड में जो संख्या है उसकी जो तीनों के अभाज्य गुणनखंड में आए उसकी छोटी घातों का गुणा। तो देखो तीनों में तीन मौजूद है, तीन देखो यहां भी है, यहां भी है, यहां भी है, तो तीन होगा क्या, इनका मसप होगा और तीन की सब जगह घात एक ही है। दो यहां पे है लेकिन यहां दोनों में नहीं, पांच यहां है लेकिन बारह और इक्कीस के अभाज्य गुणनखंड में नहीं, इक्कीस सात में वहां नहीं है, तो तीन की घात एक कितना होगा, तीन हमारा मसप होगा। अब बात करते हैं लसप की, एलसीएम की बात करते हैं, बारह, पंद्रह और इक्कीस का लसप कितना आएगा ये हम अभी देख लेते हैं। तो देखिए लसप में सभी लेने हैं, दो तीन पांच सात सारे आएंगे, सबकी बड़ी घात, दो की घात दो, तीन की घात एक, पांच की घात एक, सात की घात एक, तो ये क्या बनेगा, दो दूनी चार, चार तिया बारह, बारह पंजे कितने होंगे साठ, साठ को गुणा करेंगे सात से तो बनेगा चार सौ बीस। कितना बनेगा चार सौ बीस। अब इसमें आपको केवल मसप और लसप निकालने विद्यार्थियों, उसके अलावा कुछ नहीं करना है। क्लियर है? ओके, तो मसप तीन है और लसप चार सौ बीस है। अगला सत्रह, तेईस और उनतीस, ठीक है। अब सत्रह का अभाज्य गुणनखंड करेंगे, सत्रह सत्रह एक बार अभाज्य संख्या। तेईस की बात करें, तेईस भी एक अभाज्य संख्या है, ठीक है, तो तेईस में तो तेईस का भाग जाएगा। उनतीस की बात करें, उनतीस में केवल उनतीस का भाग जाएगा। अरे ये क्या हो रहा है स्टूडेंट, हम क्या देख पा रहे हैं, तीनों ही संख्याएं जो है अभाज्य संख्याएं, सत्रह, तेईस और उनतीस अभाज्य संख्याएं। ये अच्छा सवाल है विद्यार्थियों, इंपॉर्टेंट ले लेना इसको, क्योंकि इसमें जो सत्रह, तेईस और उनतीस तीनों ही अभाज्य संख्याएं, और अभाज्य संख्याएं केवल स्वयं से या एक से विभाजित होती है। तो अब तीनों के अभाज्य गुणन क्या है, सत्रह को हम लिख सकते हैं सत्रह की घात एक आया, तेईस में क्या आया, तेईस की घात एक आई, और उनतीस के अभाज्य गुणनखंड में उनतीस की घात एक आई। अब इनका मसप यदि मुझे लेना है, किनका, सत्रह, तेईस और उनतीस तीनों का मसप लेना है तो क्या होगा, मसप क्या होता है, जो तीनों के ही अभाज्य गुणनखंड में आए। अब देखो सत्रह यहां है, यहां दोनों में नहीं, तेईस इनमें है, इसमें नहीं, उनतीस इसमें है लेकिन ऊपर वाले दोनों में नहीं है। तो विद्यार्थी जो है चिंतित हो जाते हैं कि अब सर हम क्या लें, अब मसप क्या होगा, तीनों में जो आता है वो ही होता है मसप, तीनों में तो कोई संख्या नहीं है जो आ रही है। तो मैंने आपको बताया है प्रत्येक संख्या सत्रह हो चाहे तेईस हो चाहे उनतीस, कोई भी संख्या है, सारी संख्याएं एक से क्या होती, विभाज्य होती है। या दूसरे शब्दों में जो एक होता है वो सभी संख्याओं का गुणनखंड हंड्रेड परसेंट होता है। इसका मतलब इस सत्रह को हम क्या लिख सकते हैं, सत्रह की घात एक इंटू एक, तेईस को भी यहां भी गुणा एक कर दो, यहां भी गुणा एक करो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, गुणा एक करोगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और तीनों में कुछ जब कॉमन नजर नहीं आए, इसका मतलब उनका उभयनिष्ठ गुणनखंड एक होगा। हमेशा याद रखना अभाज्य संख्याओं का मसब सदैव एक होता है, ये विशेष पॉइंट याद रखना। इस सवाल में जो संख्याएं दे रखी है सत्रह, तेईस और उनतीस, तीनों ही कैसी संख्याएं हैं, तीनों ही मेरी अभाज्य संख्याएं हैं और आपने इस सवाल की मदद से सीखा है कि कभी भी अभाज्य संख्याओं का मसब पूछे उनमें कुछ उभयनिष्ठ नहीं होता है, उस स्थिति में हम मसब एक लेते हैं। अभाज्य संख्याएं हैं और अभाज्य संख्याओं का मसब सदैव क्या होगा, एक होगा। अब बात करते हैं लसब की। मसब तो हमारे विद्यार्थियों ने निकाल दिया, अब बात करते हैं एलसीएम की। सत्रह, तेईस और उनतीस का लसप कितना होगा ये भी हम चेक करेंगे। तो लसप कैसे निकालेंगे? अब लसप में मैंने बताया है कि उभयनिष्ठ होना जरूरी नहीं है, प्रत्येक संख्या को ले लो। जैसे सत्रह इधर है, इन दोनों में नहीं तो भी आएगी, ठीक है, तेईस इधर है, इन दोनों में नहीं है तो भी आएगी, और उनतीस इसके अभाज्य गुणनखंड में इन दोनों में नहीं है फिर भी आएगी। तो तीनों का गुणा कर दो। इसका मतलब एक और पॉइंट हमारे सामने आया कि जब भी अभाज्य संख्याओं का लसप पूछा जाए, मसप पूछा तब तो एक हुआ, लेकिन लसप पूछा जाए तो उन सभी संख्याओं का आपस में गुणा कर दो। जैसे इस सवाल में सत्रह, तेईस और उनतीस तीन संख्याएं थी, तीनों का गुणा हो रहा है, तो तीनों का गुणा करते हैं। सत्रह को तेईस से गुणा करते हैं पहले, तीन सत्ते इक्कीस, हासिल लगी दो, ठीक है, या सीधा सत्रह ते इक्यावन हो जाएगा और ये जाएगा सत्रह दूनी चौंतीस, तो बनेगा एक नौ तीन। अब गुणा और उनतीस से करना है, गुणा करते हैं, नौ एकम नौ हो जाएगा, नौ नम इक्यासी, हासिल लगेगी आठ, नौ तिया सत्ताईस और आठ पैंतीस। फिर दो से गुणा करना है, दो उनचालीस दूनी हो जाएगा आपके अठहत्तर, जोड़ेंगे नौ तीन तीन, ये बनेगा ग्यारह, तो ये बनेगा विद्यार्थियों ग्यारह हजार तीन सौ उनचालीस आपका बनेगा। ओके स्टूडेंट, ये बनेगा कितना, ग्यारह हजार तीन सौ उनचालीस। ओके, तो आपने इस सवाल से क्या देखा है कि कभी भी अभाज्य संख्याएं, इन्हीं की बात नहीं कर रहा हूं, कोई भी आ जाए, अभाज्य संख्याएं जो होती है, अभाज्य संख्याओं का मसब सदैव आपको पूछे एक होता है, और लसब पूछे तो क्या होगा, अभाज्य संख्याओं का गुणा, आपस में अभाज्य संख्याओं का क्या कर दो, गुणा कर दो, अभाज्य संख्याओं का गुणा। क्लियर है, ये चीज आपने इस सवाल से क्लियर समझ ली है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल में, आठ, नौ और पच्चीस। तो आठ के अभाज्य गुणनखंड में सीधा लिखता हूं, आठ के अभाज्य गुणनखंड दो इंटू दो इंटू दो यानी दो की घात तीन होगा। नौ के अभाज्य गुणनखंड क्या होंगे, तीन इंटू तीन नौ होता है, तो क्या होगा, तीन की घात दो। और पच्चीस के अभाज्य गुणनखंड पांच इंटू पांच होंगे यानी पांच की घात क्या होगा, दो होगा। क्लियर है। तो अब हमको मसप लेना है, एचसीएफ लेना है, तो तीनों में कॉमन कौन आ रहा है, कोई भी संख्या कॉमन नहीं है। आठ, नौ और पच्चीस के अभाज्य गुणनखंड आप देख रहे हो तो विद्यार्थियों कोई संख्या ऐसी नहीं जो तीनों के अभाज्य गुणनखंड में मौजूद हो, तो इस स्थिति में हम मसप कितना लेंगे, एक लेंगे। लसप लेना है तो लसब क्या, अब देखो ये अभाज्य संख्याएं हैं विद्यार्थियों, आठ, नौ और पच्चीस, इनमें से अभाज्य संख्याएं नहीं है। आठ, नौ और पच्चीस कैसी संख्याएं, भाज्य संख्याएं, क्लियर है। लेकिन इनमें उभयनिष्ठ कुछ नहीं था तो मसब कितना हो गया, एक। अब लसब कितना होगा, तीनों संख्याओं का देखते हैं, लसब आठ, नौ और पच्चीस का, तो जो तीनों में नहीं है फिर भी लोगे तो दो की घात अधिकतम लेनी है तीन, तीन की घात दो और पांच की घात दो ले लो, ठीक है। यानी आठ इंटू नौ इंटू पच्चीस संख्याओं का आपस में गुणा कितना होगा देखते हैं। आठ नम कितना होगा, बहत्तर, बहत्तर को पच्चीस से हम गुणा कर देते हैं, कितना आता है देखते हैं। पांच दूनी दस, पैंतीस और एक छत्तीस, ये हो जाएंगे दो दूनी चार, सात दूनी चौदह, तो जीरो छह और चार दस, सत्रह और एक अट्ठारह, यानी हमें ये प्राप्त होंगे अट्ठारह सौ प्राप्त होगा। इन संख्याओं का लसप कितना आएगा अट्ठारह सौ और मसप कितना आएगा एक आएगा। अगले सवाल में बढ़ते हैं, बहुत ही अच्छा सवाल है विद्यार्थियों, इंपॉर्टेंट सवाल है ये भी कि हमें दिया है मसब एचसीएफ जो है तीन सौ छह और सत्ता छह सौ सत्तावन का नौ है, दो संख्याएं तीन सौ छह और छह सौ सत्तावन, इनका मसब तो है नौ और इनका लसप आपको ज्ञात करना है। जो इन संख्याओं का मसब दिया है ना नौ, किनका तीन सौ छह और छह सौ सत्तावन का मसब दिया है, लसब ज्ञात करना है। तो हम जानते हैं विद्यार्थियों, क्या जानते हैं कि दो संख्याओं का गुणा, आपको बताया हुआ दो संख्याएं हो या पूर्णांक हो, दो संख्याओं का गुणनफल जो होता है, दो संख्याओं का जो गुणनफल होता है वो किनके बराबर होता है, एचसीएफ इंटू एलसीएफ, यानी उन्हीं संख्याओं के मसब और लसब के गुणा के बराबर। तो दो संख्याएं कौन कौन सी है, तीन सौ छह और छह सौ सत्तावन, यही तो दो संख्याएं हैं जिनका मसब दिया है, लसब निकालना है। अब मसब कितना दिया है नौ और लसब हमें ज्ञात करना है, तो नौ जाएगा भाग में, तो लसब कितना आएगा तीन सौ छह इंटू छह सौ सत्तावन में नौ का भाग देंगे तो कितनी बार कटेगा, इससे विभाजित करके देखते हैं एक बार, नौ सत्ते तिरसठ होगा, दो इधर जाएगा, नौ तिया सत्ताईस, ठीक है। अब एलसीएम निकालना है तो तीन सौ छह और तिहत्तर को हम गुणा कर देंगे, तीन सौ छह गुणा सेवेंटी थ्री, तो गुणा करके देखते हैं कितना आता है स्टूडेंट। छह तिया अठारह हो जाएगा, तीन तिया नौ, सात छंग बयालीस होगा, सात तिया इक्कीस, आठ तीन ये तेरह हासिल के हो जाएगा बाईस, तो ये हो जाएगा आपके बाईस हजार तीन सौ अड़तीस जो है इस प्रश्न का जवाब होगा, लसब आएगा बाईस हजार तीन सौ अड़तीस। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, जांच कीजिए कि जांच कीजिए कि क्या किसी प्राकृत संख्या n के लिए 6 की घात n अंक जीरो पर समाप्त हो सकती है क्या। तो स्टूडेंट मैं आपको बता देता हूं कि आपको बोला है कि देखो पहले कहना क्या चाहता है, कोई संख्या है 6 की घात n, ठीक है, रफली काम समझा रहा हूं, सवाल क्या कहना चाहता है। कोई संख्या है मेरी 6 की घात n है, ठीक है, और n क्या है स्टूडेंट, n मतलब है हमारी प्राकृत संख्या, n प्राकृत संख्या है। प्राकृत संख्या क्या होती है आप जानते हो विद्यार्थियों, एक दो तीन इस तरह की होती है, ठीक है। तो n के ये जो n दे रखा है कोई भी प्राकृत संख्या हो सकती है। अब देखो 6 की घात मान लो एक लेता हूं तो 6 आएगा, 6 की घात में यदि प्राकृत संख्या n की जगह दो लेता हूं तो 6 की घात दो छत्तीस आएगा। प्राकृत संख्या n की जगह तीन लेता हूं, छह की घात तीन, छह छंग छत्तीस, दो सौ सोलह आएगा। इसी तरह हम करते रह सकते हैं, ठीक है। आप देख रहे हो विद्यार्थियों, आप आगे भी ले सकते हो छह की घात चार, छह की घात बीस, कुछ भी लेना, आप कुछ भी लोगे हमेशा इकाई अंक छह आएगा। देखो यहां भी इकाई अंक छह, यहां भी इकाई अंक छह, तो छह की कोई भी घात ले लो, छह की घात आप पचास लगाओ, सौ लगाओ, एक लगाओ, बीस लगाओ, सदैव इकाई अंक छह आएगा। क्लियर है। लेकिन हमें यह पूछ रहा है कि क्या किसी प्राकृत संख्या के लिए छह की घात एन जो ये संख्या है वो क्या इकाई अंक जीरो पर समाप्त हो सकती है क्या नहीं हो सकती, हमने चेक कर लिया। लेकिन हम डायरेक्ट ऐसे थोड़ी लिखेंगे, ये तो मैंने आपको समझा है कि प्रश्न कहना क्या चाहता है। हमने एन देखो एक दो तीन चार रख के देखे, कभी भी इकाई अंक जीरो नहीं आ रहा। ऐसा क्यों नहीं आ रहा है, उसका कारण आपको कॉपी में कैसे लिखना है वो मैं आपको बता देता हूं। क्लियर है। तो आप यहां देखिए छह की घात एन जो है ना, उसको मैं क्या ऐसे लिख सकता हूं, छह के अभाज्य गुणनखंड करूं दो इंटू तीन आएगा, छह के अभाज्य गुणनखंड दो इंटू तीन, ऊपर घात एन है, ठीक है, एन लिख दिया, और दोनों को अलग अलग घात एन दे सकते हैं। ये तो आपको नियम पता होगा, चर घातांक का नियम है। छह के अभाज्य गुणनखंड किए दो इंटू तीन, ऊपर घात एन, और दोनों को घात एन दे दी। तो हम क्या देख रहे हैं, जो छह की घात एन है, छह के अभाज्य गुणनखंड में केवल दो और तीन आ रहे हैं, छह के अभाज्य गुणनखंड में पांच तो नहीं आ रहा है ना, पांच नहीं आ रहा है, इसका मतलब ही तो ये हुआ कि छह के अभाज्य गुणनखंड में पांच नहीं है। यदि पांच होता तब इकाई अंक क्या हो सकता है, जीरो हो सकता है। ये आपको पता होगा कि यदि किसी संख्या के अभाज्य गुणनखंड में पांच मौजूद होता है तो वो संख्या का पांच मौजूद होता तो हो सकता उस संख्या का इकाई अंक जीरो हो। क्यों? क्योंकि इकाई अंक किसी का भी जीरो हो वो संख्याएं सब पांच से विभाजित होती है, ये आपको मैंने बताया हुआ है, ठीक है। तो इसका मतलब छह के अभाज्य गुणनखंड में या छह की घात एन के गुणनखंड में पांच नहीं है, इसी कारण इकाई अंक जीरो नहीं हो सकता है। क्लियर है। तो हम क्या लिखेंगे, छह की घात एन के अभाज्य गुणनखंड में, ठीक है, अभाज्य गुणनखंड में पांच नहीं है, छह की घात एन के अभाज्य गुणनखंड में पांच नहीं है।
गुणनखंड में पांच नहीं है, अतः n के किसी के भी मान के लिए, अतः n के किसी भी मान के लिए, किसी भी मान के लिए छह की घात n का, छह की घात n का इकाई अंक, या आप ऐसे कह सकते हो छह की घात n जो है अंक जीरो पर समाप्त नहीं होगी। छह की घात n संख्या के लिए संख्या छह की घात n जो है, ये संख्या है छह की घात n, अंक जीरो या शून्य पर समाप्त नहीं होगी, अंक जीरो पर समाप्त नहीं हो सकती, हो सकती है। क्लियर है? सिंपल आपको समझ में आ गया होगा कि यदि किसी संख्या में जो संख्याएं शून्य पर समाप्त होती है वो क्या होती, पांच से विभाज्य। तो आप लिख सकते हो कि चूंकि जो संख्याएं जो संख्याएं शून्य पर समाप्त होती है, जो संख्याएं शून्य पर समाप्त होती है वो पांच से विभाजित होती है, शून्य पर समाप्त होती है वो पांच से क्या होती है, विभाज्य, यानी उनकी संग, उनके अभाज्य गुणनखंड में पांच आएगा। जो संख्याएं शून्य पर समाप्त होती है पांच से क्या होती है, विभाज्य होती है, या आप कह सकते हो उनके अभाज्य गुणनखंड में पांच से विभाज्य होती है, यानी उन संख्याओं के अभाज्य गुणनखंड में पांच आएगा ही आएगा, लेकिन छह की घात n के अभाज्य गुणनखंड में पांच नहीं आया, इसका मतलब ये कभी भी इकाई अंक जीरो पर समाप्त नहीं होगी। बस इतना आपको लॉजिक देना है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। व्याख्या कीजिए कि सात इंटू ग्यारह इंटू तेरह प्लस तेरह और सात इंटू छह इंटू पांच इंटू चार इंटू तीन इंटू दो इंटू एक प्लस पांच संख्याएं भाज्य है तो क्यों है। अच्छे सवाल है दोनों, हमें ये दो संख्याएं दी, हमें पूछ रहा है ये भाज्य संख्याएं क्यों है। तो ये सवाल जो है अंक गणित की मूलभूत प्रमेय पर आधारित है। हम समझते हैं, पहले इसको समझते हैं, ठीक है। सात इंटू ग्यारह इंटू तेरह प्लस तेरह दे रखा है, क्लियर है। सात इंटू ग्यारह, ये तीनों देखो सात ग्यारह तेरह, ये गुणा में प्लस में तेरह है, तो आप देखो इनमें भी तेरह आ रहा है, आप क्या देख पा रहे हो, इधर भी तेरह मौजूद है, इधर भी तेरह मौजूद है, दोनों में तेरह है, तो तेरह को क्या ले लो, कॉमन ले लो। तेरह को कॉमन लेंगे, अंदर क्या बचेगा, सात इंटू ग्यारह, यहां से तेरह बार आ गया, प्लस यहां से तेरह बार आया तो क्या बचेगा, एक बचेगा, तो बनेगा तेरह, ठीक है, तेरह सात में कॉमन आया ना, तेरह कॉमन आया, गुणा में क्या बचेगा, तेरह सत्ते, ये तेरह सत्ते इक्यानवे और एक कितना हो जाएगा विद्यार्थी, बारानवे, ठीक है। यहां पर एक से आप ये चीज समझ सकते हो कि जब तेरह हमने कॉमन लिया, जब भी किसी संख्या को कॉमन लेते हैं उसका भाग देना है, ठीक है। अब यहां से तेरह कॉमन लिया तो यहां क्या बचेगा, सात इंटू ग्यारह बचेगा, और यहां से तेरह कॉमन लिया तो तेरह का तेरह में भाग जाएगा एक बार। अब ग्यारह सत्ते सतहत्तर और एक कितना होगा, अठहत्तर, ये बचा तेरह इंटू अठहत्तर, ठीक है। तेरह तो अभाज्य संख्या है, अठहत्तर को क्या मैं ऐसे नहीं लिख सकता क्या, अठहत्तर के अभाज्य गुणनखंड करो, दो उनचालीस, दो तेरह, तीन का भाग जाएगा, ठीक है, तीन का भाग गया तेरह, तेरह एक, तो अठहत्तर को मैं क्या लिख सकता हूं, दो इंटू तीन इंटू तेरह। तो इसका मतलब आपने क्या देखा, ये जो संख्या थी आपने उसको सरल किया और अंत में देखो ये आपका गुणा आ रहा है, और ये किनका गुणा आप ध्यान से देखो, ये तेरह तीन तेरह दो, ये सारी कैसी संख्या है, अभाज्य संख्या, यानी आपने इस संख्या को अभाज्य संख्याओं के गुणा के रूप में लिखा। और आप जानते हो यदि किसी संख्या को अभाज्य संख्याओं के गुणा के रूप में लिख सकते हो, इसका मतलब वो कैसी संख्या होगी, भाज्य संख्या। आपने अंक गणित की मूलभूत प्रमेय पढ़ी थी कि किसी भी भाज्य संख्या को अभाज्य संख्या के गुणा के रूप में लिख सकते हैं, तो बस यही तो आपने देखा, इस संख्या को भी आपने लिख दिया अभाज्य संख्याओं के गुणा के रूप में, अतः ये कैसी संख्या है, भाज्य संख्या। क्लियर है? अभी मैं आपका इसका पूरा एक्सप्लेनेशन लिख दूंगा। इसी तरह इसको भी देखिए, पहले इसको कर लेते हैं, उसके बाद दोनों का जो मेन पॉइंट है वो मैं अलग से लिख दूंगा। ठीक है, तो सात क्या है ये संख्या, संख्या हमारे पास है सात इंटू छह इंटू पांच इंटू चार इंटू तीन इंटू दो इंटू एक प्लस पांच। तो आप देख रहे हो ये सब तो आपस में गुणा में सात से एक और पांच अलग से जुड़ रहा है, पांच यहां भी है पांच यहां भी है, तो पांच को ले लो कॉमन, पांच कॉमन लेंगे, पांच कॉमन लेंगे, गुणा के रूप में आ गया बाहर, यहां बचेगा सात इंटू छह, सात इंटू छह, पांच बार आ गया चार इंटू तीन इंटू दो इंटू एक प्लस पांच का भाग पांच बार चला गया तो एक बचेगा, तो ये बनेगा पांच इंटू, अब इसको सरल करते हैं कितना आएगा, सात छंग बयालीस होगा और ये बनेगा चार तिया बारह दूनी चौबीस, तो बयालीस को चौबीस से गुणा करते हैं, चौबीस दूनी अड़तालीस, हासिल लगी चार, चौबीस चौक छिन्नू और चार बन जाएंगे सौ, यानी ये बनेगा क्या एक हजार आठ। ठीक है, एक हजार आठ प्लस ये कितना है एक, तो ये बनेगा पांच इंटू एक हजार नौ। तो यहां आपको मैं बता देता हूं ये अभाज्य संख्याएं थी, उसी तरह ये पांच और एक हजार नौ, पांच और एक हजार नौ भी अभाज्य संख्या है। तो ये दोनों संख्याएं जो दे रखी थी इस रूप में, आपने अंत में क्या लेकर आए, अभाज्य संख्याओं का गुणा, ये भी अभाज्य संख्याओं का गुणा। तो अंक गणित की मूलभूत प्रमेय तो कहती है कि किसी भी भाज्य संख्या को अभाज्य संख्याओं के गुणा के रूप में लिख सकते हैं। क्लियर है? तो हमने क्या लिखा, हमने ये देखा विद्यार्थियों, चूंकि अंक गणित की मूलभूत प्रमेय से, हम खुद जानते हैं सब विद्यार्थी, अंक गणित की मूलभूत प्रमेय से, मूलभूत प्रमेय से जानते हैं, अंक गणित की मूलभूत प्रमेय से जानते हैं कि भाज्य संख्या को, भाज्य संख्या को, किसी भी भाज्य संख्या को अभाज्य संख्या के गुणा के रूप में लिख सकते हैं। अभाज्य संख्या के गुणा के रूप में लिख सकते हैं, अभाज्य संख्या के गुणा के रूप में लिख सकते हैं, गुणा के रूप में लिखा जा सकता है या लिख सकते हैं, लिखा जा सकता है। क्लियर है? ओके। अतः, अतः हम क्या लिखेंगे? अतः ये दोनों भाज्य संख्याएं हैं। लास्ट में आपको लिखना है अतः सात इंटू ग्यारह इंटू तेरह प्लस तेरह, तेरह प्लस तेरह तथा दूसरी कौन सी थी? सात इंटू छह इंटू पांच इंटू चार इंटू तीन इंटू दो इंटू एक प्लस पांच। ये दोनों ही कैसी संख्या है? दोनों ही भाज्य संख्या है, दोनों ही भाज्य संख्या है, क्योंकि अंक गणित की मूलभूत प्रमेय दिखती है कि जहां भी अभाज्य संख्याएं नजर आए और वो गुणा के रूप में है, इसका मतलब इनका गुणा करने पर कौन सी संख्या आएगी? भाज्य संख्या आएगी। दोनों ही भाज्य संख्याएं हैं। अगले प्रश्न की ओर हमारे विद्यार्थी पहुंचने वाले हैं, ठीक है। तो अब बात करते हैं अगले सवाल की कि किसी खेल के मैदान के चारों ओर एक वृत्ताकार पथ है। कोई खेल का मैदान है, विद्यार्थी खेलते हैं, ठीक है, वो वृत्ताकार मैदान है चारों ओर, सर्कुलर पाथ। इस मैदान का एक चक्कर लगाने में सोनिया को कितने मिनट लगते हैं? सोनिया को 18 मिनट लगते हैं, जबकि इसी मैदान का एक चक्कर लगाने में राहुल को, अरे राहुल नहीं है ये रवि है, मैंने सोचा सोनिया तो राहुल आएगा, ये राहुल नहीं जी रवि है, ठीक है। तो रवि को 12 मिनट लगते हैं। मान लीजिए कि वे दोनों एक ही स्थान और एक ही समय पर चलना प्रारंभ करके एक ही दिशा में चलते हैं, तो कितने समय बाद दोनों पुनः प्रारंभिक स्थान पर मिलेंगे? अच्छा सवाल है, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल भी है। मैं पहले वृत्ताकार मैदान बना देता हूं, ठीक है, ये वृत्ताकार मैदान। अब मान लीजिए यहां से ये वृत्ताकार मैदान, इसका एक चक्कर लगाना है, पूरा बाउंड्री बाउंड्री पर एक चक्कर लगाना है। तो यहां पर मैं एस ले लेता हूं सोनिया और आर ले लेता हूं रवि, ठीक है। सोनिया और रवि दोनों जो है एक ही स्थान से, इस बिंदु से दौड़ना प्रारंभ करेंगे और एक ही समय पर दोनों की रेस मान लीजिए दोपहर में एक बजे स्टार्ट होती है और दोनों सेम दिशा में दौड़ते हैं। तो पूछा गया कितने समय बाद दोनों वापस मुलाकात होगी, ठीक है, वो भी कहां पर? प्रारंभिक स्थान पे। वापस मुलाकात कहां करनी है विद्यार्थियों? प्रारंभिक स्थान पे। इसको लिख देता हूं प्रारंभिक स्थान, जहां से रेस स्टार्ट हो रही। क्लियर है? आप चाहो तो रेस यहां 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 से कहीं से भी स्टार्ट कर सकते हो। तो दोनों जो है एक ही समय रेस स्टार्ट करते हैं, ऐसा नहीं कि एक एक बजे दौड़ना चालू करता और एक शाम को छह बजे आने रेस दौड़ना चालू करता है, तो वो क्या पांच घंटे दौड़ता ही रहेगा क्या, उसका इंतजार करता रहेगा क्या? ऐसा नहीं करना है। तो दोनों एक ही स्थान से दौड़ना प्रारंभ करते हैं एक ही समय में। पूछा है कि कितने समय बाद, कितने समय बाद दोनों वापस प्रारंभिक जहां से रेस स्टार्ट हुई वहां पर मिलेंगे। तो इस सवाल में आपको विद्यार्थियों बार बार मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये वर्ड आया है एक ही स्थान और एक ही समय और एक ही दिशा में, तो कितने समय। अब इस सवाल में विद्यार्थी सोचते हैं सर जी मसप निकालेंगे या लसप निकालेंगे, तो आपको क्या करना है, सोनिया और रवि जो है प्रारंभिक स्थान पर उतने समय, कितने समय बाद मिलेंगे, जितने समय पश्चात न्यूनतम कम से कम समय वो निकालना है, वो कम से कम समय आपको निकालना है जितने समय में वो पूर्ण चक्कर लगा सकते हैं। जैसे विद्यार्थी देखो आपको बताऊं, सोनिया 18 मिनट में एक चक्कर लगाती है तो 36 में दो लगाएगी, चौपन में तीन लगा देगी, 18 चौक बहत्तर में चार लगा देगी। इसी तरह रवि 12 में एक लगाता है तो 24 में दो चक्कर, 36 में तीन, 48 में चार। तो आपको वो छोटी से छोटी संख्या निकालनी है, वो न्यूनतम कम से कम टाइम निकालना जब वो अपनी एक चक्कर पूरा लगा देता है, और वो संख्या दोनों में होनी चाहिए। जैसे मैं बात करूं 36 की, तो 12 में भी 36 आता है, 12 के पाड़े में भी, 18 के पाड़े में भी आता है। तो देख लो 36 जो, जैसे 12 दूनी 24 है तो वो 24 18 के पाड़े में नहीं आता है। तो कम समय कौन सा हुआ, 36 मिनट। देखो आप 36 में ये तीन चक्कर लगा रहा और दूसरा दो चक्कर लगा रहा, दोनों के पाड़े में आ रहा है और 36 से कोई छोटी संख्या है नहीं, तो 36 हमारा क्या होगा उत्तर। तो ये न्यूनतम संख्या क्या होती है, मैंने आपको कल ही बताया था लसप के बारे में, ठीक है। यदि आप मसप निकालते हो, कुछ स्टूडेंट सोचते हैं, देखो मैं पहले अभाज्य गुणनखंड करता हूं, 18 के अभाज्य गुणनखंड क्या होंगे, दो, दो दूनी दो एक बार और तीन दो बार, ठीक है, दो की घात एक, तीन की घात दो, और 12 होगा दो की घात दो और तीन की घात एक। यदि मैं इसका मसप निकालता, कुछ स्टूडेंट सोचते हैं सर मसप क्यों नहीं निकालें, तो मसप क्या होगा, दो की घात एक, तीन की घात एक, छह आएगा। तो क्या छह मिनट में चक्कर भी पूरा नहीं होता है? आप खुद सोचो, सोनिया तो 18 मिनट में एक चक्कर कराती है तो छह मिनट में तो वो एक तिहाई चक्कर ही करेगी। रवि 12 मिनट में तो एक चक्कर लगाता तो छह मिनट में तो आधा ही लगाएगा। हमें तो मुलाकात कहां करानी है, प्रारंभिक स्थान पे। तो मसप निकालने तक का तो कोई औचित्य नहीं है। इस सवाल में हम क्या निकालेंगे, लसप निकालेंगे। किनका, 18 और 12 का। क्यों? क्योंकि प्रारंभिक स्थान पर हमें उनको मिलाना है, प्रारंभिक स्थान पर उतने समय पश्चात मिलेंगे जितने न्यूनतम समय में वो अपना एक चक्कर पूरा कर लेते हैं, और यानी वो दोनों संख्याओं के पहाड़े में आए। तो 18 को देखते हैं, 18 और 12 के अभाज्य गुणनखंड दोनों में दो मौजूद है, बड़ी घात ले लो। तीन भी दोनों के अभाज्य गुणनखंड में ले, ले लो बड़ी घात, दो की घात दो चार, तीन की घात दो नौ, चार नम छत्तीस होगा, यानी छत्तीस देख लो दोनों से विभाजित है। रवि दो है अठारह मिनट ले रहा था और ये सोनिया बारह मिनट, सॉरी हमारा रवि तो 12 मिनट ले रहा था, सोनिया 18 मिनट ले रही थी। तो 12 मिनट देखो ये 12 मिनट में एक चक्कर करता है, 36 में रवि कितने कर लेगा, तीन, तीन चक्कर बाद यहीं पर तो आएगा, तीन चक्कर मतलब यहां पर पहुंच गया तीन चक्कर। और सोनिया 18 मिनट में एक चक्कर करती है तो 36 मिनट में दो चक्कर, तो मिलेंगे तो यहीं पर। हो सकता है रवि ने एक चक्कर ज्यादा लगा दिया और सोनिया ने दो चक्कर ही लगाए हैं, जबकि रवि तीन चक्कर करके आया, लेकिन है तो दोनों ही प्रारंभिक स्थान पर। आ रही बात समझ में विद्यार्थियों? तो इस तरह इस प्रश्न को आपको करना है कि छत्तीस मिनट बाद, छत्तीस मिनट बाद जो है दोनों पुनः प्रारंभिक स्थान पर मिलेंगे। 36 मिनट बाद रवि और सोनिया, रवि और सोनिया पुनः प्रारंभिक स्थान पर मिलेंगे, सोनिया पुनः प्रारंभिक स्थान पर मिलेंगे। क्लियर है? तो न्यूनतम समय आपको लिखना है, ठीक है। मिलने का जो समय होगा वो न्यूनतम समय होगा, मिलने का जो समय होगा वो क्या होगा विद्यार्थियों, समय कौन सा होगा, न्यूनतम समय, न्यूनतम समय जिसमें वे एक पूर्ण चक्कर कर लेते हैं, जिसमें वे एक पूर्ण पूर्ण चक्कर कर लेते हैं। पूर्ण चक्कर यानी पूरा चक्कर, चौथा हो गया, यूं नहीं कि आधा हुआ, पांचवा हुआ, पूर्ण संख्या में चक्कर लगा लेते हैं, जिसमें एक पूर्ण संख्या यानी दो में तीन चक्कर, चार चक्कर, पांच चक्कर। तो न्यूनतम समय जिसमें वे एक पूर्ण संख्या में चक्कर लगाते हैं, चक्कर लगाते हैं। क्लियर है? ये आपको लिखना है। और पुनः प्रारंभिक स्थान पर कितने 36 मिनट बाद मिलते हैं। ओके विद्यार्थियों, तो हम भी क्या करेंगे, अगली क्लास में वापस मिलेंगे। कितने मिनट बाद, कितने समय बाद, वो आप पर है, ये पूरा पढ़ोगे, अगले वीडियो को देखेंगे। तो आज के लिए इतना ही विद्यार्थियों, स्वस्थ रहे, मस्त रहे।